हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले paneer ki sabji और इतना इजी रेसिपी है, इतना इजी क्या बोलोगे कि वाह इतना इजी। तो पहले हम लोग ने paneer को सैलो फ्राई कर लिया, ज़्यादा उसको नहीं करना है, हल्का सा सैलो फ्राई करना है। उसके बाद हम लोग ले लिए हैं चार टमाटर और चार हम लोग प्याज ले लेंगे। जितना आपका paneer का क्वांटिटी है आप उतना हिसाब से ले लीजिएगा। इतना आप बोलोगे कि ये कितना अच्छा है, बिना मसाला का paneer ki sabji मैं बना के आपको खिलाने वाली हूँ, तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखना। इसको ठंडा कर लीजिएगा एक प्लेट में डाल के। इसको ठंडा करने के बाद इसको पीस लीजिएगा। अब हम लोग इसको तड़का लगाते हैं बड़ी इलायची, छोटी इलायची और मैंने थोड़ा ज़ीरा लिया है। और हम लोग डाल देंगे दालचीनी छोटा सा, और हम डाल देंगे दो ठो लौंग। इसको अच्छे से और तेज़ पत्ता, इसको थोड़ा सा हम लोग को फ्राई करना है। और जो हम लोग ने पेस्ट पीसा था प्याज और टमाटर का, वो डाल देना है, ठीक है। जब तक इसका तेल नहीं छोड़ेगा तब तक इसको अच्छे से पकाना है। आप अच्छे से पानी वानी डाल के पेस्ट को पूरा अच्छे से निकाल के डाल लीजिए और इसको अच्छे से पकने दीजिएगा। इस पॉइंट में थोड़ा सा नमक डालना चाहती हूँ तो मैं नमक डाल दूँगी, क्योंकि नमक को भी अच्छा पकना ज़रूरी है, तो मैं नमक डाल दी हूँ। और इसमें थोड़ा सा मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छे से हम लोग मिक्स करेंगे जब तक इसका अच्छा से तेल नहीं छोड़ेगा। मसाला का तेल नहीं छोड़ेगा तो अच्छा स्वाद भी नहीं आता है, तो ये डाल दीजिएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक बोल ले लेंगे, उसमें हम paneer को कट करके मैं डाल दी हूँ, जिससे वो सॉफ्ट हो, ये नहीं हो कि खाए और बहुत हार्ड ही हार्ड हो, वैसा नहीं। अब डाल देंगे इसमें लाल मिर्च। लाल मिर्च डाल दीजिए आपके हिसाब से, आपको जितना चाहिए। तो मैंने तो थोड़ा कम ही डाला है क्योंकि थोड़ा paneer में ज़्यादा मिर्च अच्छा भी नहीं लगता है। ये देखिए पूरा अच्छा से तेल छोड़ दिया है। अब इसमें आप क्या कीजिएगा, paneer को हम लोग डाल देंगे। paneer डालने के बाद इसको अच्छे से फ्राई कीजिएगा। और अभी तक आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जाके जल्दी सब्सक्राइब करो, ठीक है। क्या करो, सब्सक्राइब करो। और एक paneer को मैंने थोड़ा सा मसल के डाल दिया, जिससे वो ना अच्छा फ्लेवर आता है। तो अब मैंने कर दिया धनिया पत्ता और लाल हरी मिर्च को कट करके लंबे लंबे कट करके मैंने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा सा और उसमें हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसमें हम डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद अब इसको अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। जितना आपको पानी चाहिए आप उतना डाल सकते हैं, बट ज़्यादा पानी भी अच्छा नहीं लगता, थोड़ा कम रहेगा तभी अच्छा लगेगा। अब इसमें हम लोग डाल दिए अमूल का फ्रेश क्रीम। अमूल का फ्रेश क्रीम आप यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप घर का मलाई भी यूज़ कर सकते हो अगर आपके घर में हो, नहीं तो मार्केट में बहुत ईज़िली मिल जाता है अमूल का फ्रेश क्रीम, आप यूज़ कर सकते हो। अब इसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे।
इससे बहुत क्रीमी टेक्सचर आता है, बहुत टेस्टी लगता है। मैंने थोड़ा सा और ऐड कर लिया। तो मुझे, मैंने थोड़ा टेस्ट किया और मुझे थोड़ा मिर्च कम लगा तो मैंने हरी मिर्च डाल दिया। मैंने लाल मिर्च नहीं डाला, हरी मिर्च डाल दिया। अब इसको आप रोटी के साथ खाइए। मैंने अपने पापा के लिए प्लेट लगाया था और उसी में खाए और इन्जॉय किए हम लोग।